नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। छब्बीस हजार पदों पर इस दिन से शुरू होगी दरोगा सिपाही की भर्ती। तेजस्वी मीसा से सीबीआई की पूछताछ हुई खत्म। आज से शुरू हुई Chaiti Chhath Puja. केंद्रीय कर्मचारियों का बढ़ा चार प्रतिशत महंगाई भत्ता। ipl के किस टीम का सोशल मीडिया पर है जलवा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। छब्बीस हजार पदों पर इस दिन से शुरू होगा दरोगा सिपाही की भर्ती। अगर आप भी बिहार के पुलिस बल में जुड़ने की इच्छा रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बहुत जल्द ही बिहार में बम्पर बहाली होने वाली है। दरअसल राज्य में डायल 112 में तैनाती करने के लिए छब्बीस हजार पदों पर दरोगा और सिपाही की भर्ती होने वाली है। मालूम हो कि भर्ती प्रक्रिया जून से शुरू हो जाएगी। जल्द ही इसको लेकर विज्ञापन भी जारी कर दिया जाएगा। बता दें कि पुलिस मुख्यालय के द्वारा सभी जिलों से खाली पड़े पदों की सूची रोस्टर के आधार पर तैयार करके मांगी गई है, जिसे महीने के अंत तक सभी जिलों से प्राप्त हो जाने की संभावना है। सूची प्राप्त होने के बाद पुलिस मुख्यालय और गृह विभाग के स्तर पर सभी खाली पदों की सूची सामान्य महिला आरक्षण से लेकर अन्य सभी आरक्षण श्रेणियों के आधार पर विभाजित करते हुए अंतिम रूप से तैयार की जाएगी और फिर सूची के आधार पर संबंधित चयन परिषद को बहाली की प्रक्रिया शुरू करने को पत्र भेजा जाएगा। Vinod Chandran बने Patna High Court के Chief Justice. केंद्रीय कानून मंत्री किरेन रिजिजू के द्वारा ट्वीट शेयर कर कहा गया है कि केंद्र सरकार के द्वारा पटना, इलाहाबाद और छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट के लिए नए मुख्य न्यायाधीशों की नियुक्ति को मंजूरी दे दी गई है। उन्होंने कहा कि भारत के संविधान द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए भारत के राष्ट्रपति ने निम्नलिखित न्यायाधीशों को उच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीशों के रूप में नियुक्त किया है। मैं उन सभी को शुभकामनाएं देता हूं। बता दें कि जारी की गई सूची के अनुसार Patna High Court के Chief Justice के रूप में Vinod Chandran को चुना गया है। मालूम हो कि Vinod Chandran पहले केरल उच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश थे, लेकिन अब उन्हें Patna High Court का Chief Justice बना दिया गया है। तेजस्वी मीसा से सीबीआई की पूछताछ हुई खत्म। बिहार में रेलवे में जमीन के बदले नौकरी मामले को लेकर बिहार के उप मुख्यमंत्री Tejashwi yadav सीबीआई के समन पर पूछताछ के लिए आज सीबीआई ऑफिस पहुंचे थे। हालांकि अब वे सीबीआई के सवालों का सामना करके केंद्रीय जांच अन्वेषण ब्यूरो से बाहर निकल चुके हैं। वहीं दूसरी ओर ईडी के द्वारा लालू यादव की बड़ी बेटी मीसा भारती से भी पूछताछ की जा रही थी, जो अब खत्म हो चुकी है। बता दें कि इस मामले में लालू परिवार के सात सदस्यों को आरोपी ठहराया गया है। बता दें कि एक तरफ जहां Tejashwi yadav के द्वारा सीबीआई दफ्तर जाने से पहले कहा गया था कि उन्होंने हमेशा एजेंसियों का सहयोग किया, लेकिन देश में ऐसी स्थिति हो गई है कि लड़ना मुश्किल हो गया है, लेकिन हमने इसके खिलाफ लड़ने का फैसला लिया है और हम जीतेंगे भी। उन्होंने कहा कि झुकना बहुत आसान है और लड़ना बहुत मुश्किल। वहीं दूसरी ओर सपा प्रमुख अखिलेश यादव मीसा भारती के घर पहुंचे थे और उनसे मुलाकात भी की थी।
सीएम नीतीश को धमकी देने वाले युवक को पुलिस ने छोड़ा। कुछ दिनों पहले पुलिस के द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के आवास को बम से उड़ाने की धमकी देने के मामले को लेकर गुजरात के सूरत से अंकित कुमार नाम के एक युवक की गिरफ्तारी की गई थी। वहीं अब इस मामले को लेकर पुलिस के द्वारा की गई पूछताछ से यह बात निकलकर सामने आई है कि उसने सीएम नीतीश को इसलिए धमकी दी क्योंकि वह होली के मौके पर गुजरात से बिहार अपने गांव आया था, जहां उन्हें पीने को शराब नहीं मिला, जिस वजह से वह गुस्से में आ गया और सीएम नीतीश को जान से मारने की धमकी दे दी। वहीं इस मामले पर पटना के सचिवालय थानेदार भागीरथ प्रसाद का कहना है कि युवक ने शराब की नशे में धमकी दी थी, उसकी कोई गलत मंशा नहीं थी। उन्होंने बताया कि जब वह युवक बिहार से गुजरात पहुंचा तो उसने नशे की हालत में गूगल से एक न्यूज चैनल का नंबर निकाल गलती से धमकी दे दी। हालांकि अब युवक के खिलाफ कोई सबूत न मिलने के कारण उसे छोड़ दिया गया है। आज से शुरू हुई Chaiti Chhath Puja. आज यानी कि शनिवार से नहाए खाए के साथ छठ पूजा की शुरुआत हो गई है। वहीं अब कल यानी कि रविवार को खरना, सोमवार को पहला अर्घ्य और मंगलवार को दूसरे अर्घ्य के साथ छठ पूजा समाप्त हो जाएगी। बता दें कि चैती छठ को लेकर नगर निगम के द्वारा घाटों की साफ सफाई और सुरक्षा के अंतर्गत सभी काम पूरे कर लिए गए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस पर्व को लेकर जिले के छिहत्तर स्थानों पर जिला मजिस्ट्रेट और पुलिस पदाधिकारियों की तैनाती की गई है। वहीं इस पर्व को लेकर थाना पुलिस के अलावा पंद्रह सौ अतिरिक्त पुलिसकर्मियों की भी तैनाती की गई है। इसके लिए जिलाधिकारी और एसएसपी ने संयुक्त रूप से बैठक कर पुलिस पदाधिकारियों को निर्देश भी दिया है। इस दिन जारी होगा Matric का रिजल्ट। बहुत जल्दी Bihar Board 10वीं का रिजल्ट जारी होने वाला है। बता दें कि media में चल रही खबरों के अनुसार BSEB 10वीं का रिजल्ट 28 या 29 March को जारी किया जा सकता है। हालांकि बोर्ड की ओर से अब तक इसको लेकर कोई आधिकारिक सूचना नहीं दी गई है, यानी कि अब बहुत जल्दी विद्यार्थियों का इंतजार खत्म होने वाला है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बोर्ड की ओर से टॉपर्स के इंटरव्यू की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। इसके लिए लगभग 200 छात्रों को वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। छात्र रिजल्ट देखने के लिए Bihar Board की आधिकारिक website Bihar board online dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा आप 10वीं परीक्षा का रिजल्ट एसएमएस के जरिए भी चेक कर सकते हैं। छात्र छात्राओं को एसएमएस के जरिए रिजल्ट चेक करने के लिए बिहार 10 टाइप कर अपने रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ पाँच छह दो छह तीन पर मैसेज भेजना होगा। बिहार दिवस 2023 के समापन में राज्यपाल ने खरीदा टमाटर की बड़ी या अदौरी। बीते दिन बिहार की राजधानी पटना के गांधी मैदान में आयोजित बिहार दिवस 2023 के कार्यक्रम का अंतिम दिन रहा। ऐसे में बीते दिन समापन समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में राज्यपाल ने भाग लिया। बता दें कि इस दौरान राज्यपाल के द्वारा विभिन्न विभागों द्वारा लगाए गए प्रदर्शनी को देखा गया। वहीं जब वह मिथिला गृह उद्योग में लगाए गए स्टॉल देखने पहुंचे तो उन्हें टमाटर की बड़ी या अदौरी पसंद आई, जिसे उन्होंने दो सौ रुपए में खरीद लिया। इस दौरान उन्होंने केले के थंब से बनाई गई सामग्री को देखते हुए राज्यपाल ने इसे प्रचारित करने की सलाह दी। बता दें कि इस मौके पर बिहार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर भी मौजूद रहे। मालूम हो कि त्रिदिवसीय बिहार दिवस के कार्यक्रम में हजारों लोगों ने भ्रमण किया।
नौकरी का सपना दिखाकर ठगे 60 लाख रुपए। हमारे आसपास हमें कई ऐसे लोग मिल जाते हैं जिनका सपना होता है कि वह विदेश में नौकरी करे, लेकिन ऐसे लोगों को थोड़ा सजग रहना बेहद जरूरी है। दरअसल बिहार की राजधानी पटना में विदेश में नौकरी दिलाने के नाम पर 60 लाख रुपए की ठगी कर ली गई। बता दें कि इस ठगी के चाल में कुल 130 बेरोजगार लोग फंस गए हैं। इस मामले को लेकर पीड़ित युवकों के द्वारा इसके पूरी थाने में शिकायत दर्ज करवाई गई है। युवकों के द्वारा पुलिस को दी गई जानकारी के अनुसार ठगों का दफ्तर बोरिंग रोड स्थित अपूर्वा राधा कॉम्प्लेक्स में था और उसके मालिक का नाम यशवंत था, जिसने एजेंट के रूप में अतुल रोहित समेत कई लोगों को बहाल कर रखा था। इसके पुरी के थानेदार धीरज कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार ये ठग एक साथ कई युवकों के पासपोर्ट और पैसे लेकर फरार हो गए हैं और फिलहाल ऑफिस में ताला लगा है। केंद्रीय कर्मचारियों का बढ़ा चार प्रतिशत महंगाई भत्ता। कैबिनेट के द्वारा केंद्रीय कर्मचारियों की महंगाई भत्ता को बढ़ाने को लेकर मंजूरी दे दी गई है। बता दें कि कैबिनेट के द्वारा दिए गए इस मंजूरी के बाद केंद्र सरकार के द्वारा केंद्रीय कर्मचारियों की महंगाई भत्ता को चार प्रतिशत तक बढ़ा दिया गया है, यानी कि अब इन्हें बयालीस प्रतिशत की दर से महंगाई भत्ते का भुगतान किया जाएगा। मालूम हो कि केंद्रीय कर्मचारियों को बढ़ा हुआ यह सैलरी मार्च महीने से ही देने की शुरुआत कर दी जाएगी। बता दें कि इसका लाभ न केवल केंद्रीय कर्मचारी बल्कि पेंशनधारियों को भी मिलेगा। महंगाई भत्ते के बढ़ने से हर साल बारह हजार आठ सौ पंद्रह करोड़ रुपए का वित्तीय भार सरकार पर बढ़ जाएगा। बिहार के इस अस्पताल में मिलेगा कैंसर मरीजों को निःशुल्क इलाज। इन दिनों बिहार का एक अस्पताल अपनी नई पहल को लेकर काफी चर्चा में बना हुआ है। बता दें कि हम जिस अस्पताल की बात कर रहे हैं वह बिहार के गया में स्थित मगध मेडिकल कॉलेज अस्पताल है, जहां कैंसर मरीजों का निःशुल्क इलाज किया जा रहा है। मालूम हो कि इस अस्पताल में आधुनिक तरीके से मरीजों को चिकित्सा मुहैया कराई जा रही है। बता दें कि इस अस्पताल में कैंसर के मुफ्त इलाज होने से न केवल गया के लोगों को बल्कि औरंगाबाद, जहानाबाद, अरवल, नवादा जिले के लोगों को भी काफी सुविधा मिलेगी। अब कैंसर मरीजों को कीमोथेरेपी के लिए बिहार छोड़कर देश के दूसरे राज्यों में जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बता दें कि इसके लिए मगध मेडिकल कॉलेज अस्पताल में 25 बेड का वार्ड दिया गया है। नवरात्रि और रमजान में आसमान में दिखा नील गगन का चंद्रहार। बीते दिन यानी कि शुक्रवार की शाम आसमान में लोगों को एक ऐसा अद्भुत नजारा देखने को मिला जो शायद ही किसी को नहीं पसंद आया होगा। दरअसल बीते दिन शाम को चंद्रमा और तारा जो कि शुक्र ग्रह था, इस तरह एक दूसरे के निकट आए कि यह नजारा बिल्कुल अद्भुत था। मालूम हो कि शुरुआत में तारा चंद्रमा से बिल्कुल सटा हुआ था, लेकिन जैसे जैसे शाम ढलती गई चांद से तारा की दूरी भी बढ़ती गई। बता दें कि इस घटना को लोगों के द्वारा धर्म से भी जोड़ के देखा जाने लगा। एक तरफ जहां हिंदुओं का कहना है कि नवरात्रि का समय चल रहा है और चैत्र नवरात्र की तीसरी तिथि है, ऐसे में मां चंद्रघंटा के मस्तक पर अर्ध चंद्र दमक रहा है। वहीं दूसरी ओर मुस्लिमों का कहना है कि आज जुमा है और पवित्र रमजान का पहला दिन है। हालांकि विद्वान का कहना है कि यह खगोलीय घटना है और यह चंद्रमा और शुक्र की चाल है जो खगोलीय घटना के तहत एक विशेष कोण पर आ गई है।
chirag Paswan ने महागठबंधन से किया सवाल। लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag Paswan लगातार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमलावर रहते हैं। वहीं अब उन्होंने महागठबंधन सरकार से सवाल करते हुए कहा है कि अगर Tejashwi yadav को मुख्यमंत्री नहीं बनना है और न ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को प्रधानमंत्री बनना है तो फिर लड़ाई किस बात की चल रही है। उन्होंने कहा कि महागठबंधन में दरार की बातें क्यों आती है, जबकि यह महत्वाकांक्षा की लड़ाई है। भले ही इन बातों से महागठबंधन अपना पलड़ा झाड़ने की कोशिश कर रही है, लेकिन महागठबंधन के भीतर एक वर्चस्व की लड़ाई देखने को मिलती है। जो सीएम नहीं है वे सीएम बनने की सोचते हैं और जो सीएम है वह पीएम बनने की सोचते हैं। ipl के किस टीम का सोशल मीडिया पर है जलवा? दुनिया के सबसे लोकप्रिय टूर्नामेंट में ipl को माना जाता है, लेकिन इसमें सभी लोगों को अपनी अपनी पसंदीदा टीम है। वहीं आपको बता दें कि ipl के वे कौन से ऐसे पांच टीम हैं जिनका सोशल मीडिया पर अपना एक अलग जलवा है। बता दें कि इस लिस्ट में सबसे पहले स्थान पर लगभग 33.1 मिलियन फॉलोअर्स के साथ एम एस धोनी की अगुवाई वाली टीम चेन्नई सुपर किंग्स आती है, जिसने अब तक चार ipl और दो चैंपियंस लीग टी अपने नाम कर लिया है। वहीं दूसरे नंबर पर पांच बार ipl का खिताब अपने नाम करने वाली मुंबई इंडियंस का नाम शामिल है। इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर 26 मिलियन फॉलोअर्स के साथ रॉयल चैलेंजर बैंगलोर है। चौथे नंबर पर 25.3 मिलियन फॉलोअर्स के साथ कोलकाता नाइट राइडर और पांचवें नंबर पर 14.2 मिलियन फॉलोअर्स के साथ पंजाब किंग्स का नाम शामिल है। अक्षरा सिंह ने सिंगापुर में ली उल्टी सीधी फोटो। भोजपुरी एक्ट्रेस के द्वारा अपने सोशल मीडिया पर कुछ तस्वीरें शेयर की गई है जो पूरी उल्टी सीधी है। बता दें कि उनकी यह तस्वीर सोशल मीडिया पर जमकर हंगामा मचा रही है। मालूम हो कि अक्षरा सिंह के द्वारा जो तस्वीर शेयर की गई है वह तस्वीर सिंगापुर के अपसाइड डाउन पेनांग म्यूजियम की है, जिसमें उनकी दुनिया उल्टी नजर आ रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह एक ऐसा म्यूजियम है जहाँ सब कुछ अपसाइड डाउन अंदाज दिखता है। यह म्यूजियम अपने इसी खूबी के लिए जाना जाता है। मालूम हो कि यहाँ आकर अक्षरा सिंह ग्रेविटी को मात देती नजर आ रही हैं। वहीं इस पोस्ट को शेयर करते हुए अक्षरा सिंह ने कैप्शन में लिखा है, अपसाइड डाउन है ना कमाल, सभी के साथ अच्छा समय बीता। बता दें कि शेयर किए गए इस तस्वीर में अक्षरा सिंह के साथ कई और लोग भी शामिल हैं। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, सुनील कुमार, इंद्रजीत पंडित दीपक, शंकर मुखिया, कमलेश शर्मा, मृत्युंजय कुमार, कुमारी संजना, उमेश ऋषिदेव, कुश कुमार यादव, खुशबू कुमारी, नुन्नू गोलू कुमार, जितेंद्र ठाकुर, शंकर आर्य, अर्जुन राम, संजीत कुमार सुमन। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, ipl में आपका मन पसंदीदा टीम कौन सा है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।